नमस्कार भाई और बहनों, हमारे जीवन में अनेकों प्रकार की ऐसी औषधियाँ हैं जो हमें आसानी से देखने को मिल जाती हैं, परंतु हम उनके गुणों को अच्छी प्रकार से नहीं जानते हैं। उन्हें एक साधारणतः खरपतवार नुमा पौधा जानकर ऐसे ही छोड़ देते हैं। दोस्तों, ऐसी ही एक औषधि के विषय में आज मैं बात कर रहा हूँ, जिसे हम छोटा धतूरा के नाम से जानते हैं। जी हाँ दोस्तों, छोटा धतूरा हमारे अनेकों रोगों में काम आता है, जैसे यौन शक्ति, यौन दुर्बलता, शारीरिक कमजोरी, गंजापन, हाथ पैरों में दर्द, इन सभी के लिए छोटा धतूरा रामबाण औषधि का कार्य करता है। दोस्तों, इसी कारण से इसे आयुर्वेद की दृष्टि में प्रथम स्थान दिया गया है। दोस्तों, यदि आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करें। लाइक करने से मेरे को पैसे नहीं मिलते, बल्कि मेरा मोटिवेशन अप होता है, जिससे कि मेरा मन आपके लिए और अधिक वीडियो बनाने के लिए करता है। साथियों, यदि आप पहली बार मेरे यूट्यूब चैनल पर वीडियो देख रहे हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं। जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो उसकी जानकारी आपको तुरंत प्रभाव से मिल सके। साथियों, शुरू करते हैं छोटा धतूरे के फायदे। जिन व्यक्तियों को शारीरिक कमजोरी, यौन क्षमता, धातुहीनता जैसी समस्या रहती है, यदि वो व्यक्तियाँ छोटे धतूरे के फल को लेकर उसे अच्छी प्रकार से पीसकर उसके कांटों को हटा दें तथा उस पिसे हुए चूरन का सुबह शाम खाली पेट एक एक चम्मच की मात्रा में दूध के साथ इस्तेमाल करते हैं तो वह अपनी शारीरिक कमजोरी, धातु क्षीणता व यौन दुर्बलता की समस्या से बिल्कुल निजात पा सकते हैं। इसे लेते ही तकरीबन एक सप्ताह के अंदर आपको पिछहत्तर की अवस्था में भी 25 जैसा जोश दिखने लगेगा। यह आपके लिए बहुत ही दिव्य औषधि का काम करती है। साथियों, बात करते हैं गंजेपन की समस्या के विषय में। जिन व्यक्तियों के बाल झड़े हुए हैं, यदि वो व्यक्ति छोटे धतूरा की इन पत्तियों को लेकर इन पत्तियों को अच्छी प्रकार से पीसकर अपने सिर पर इसका लेप लगाते हैं तो वह पुनः अपने उड़े हुए बालों को उगा सकते हैं। यह केवल पंद्रह दिन की प्रक्रिया में ही उनके बाल पुनः उगने लगेंगे। यह उनके लिए बहुत ही अचूक औषधि का काम करती है। साथियों, बात करते हैं कफ, पित्त, बादी व जोड़ों में दर्द की समस्या के विषय में। जोड़ों के दर्द की समस्या में यह मैं आपको इसकी जड़ दिखा रहा हूँ। ऐसी जड़ों को निकालकर इनको तकरीबन एक किलो निकाल लें और फिर इन्हें अच्छी प्रकार से पीसकर इनका अर्क निकालकर अर्क को एक एक चम्मच की मात्रा में पिएँ और जोड़ों पर उसकी मालिश करें तो यह आपके कफ पित्तवादी में तथा जोड़ों के दर्द की समस्या में बहुत ही रामबाण औषधि का कार्य करती है। धन्यवाद साथियों, यदि आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।